पंडित जी, क्योंकि इस साल की शुरुआत होने वाली है, नए साल में हम प्रवेश कर रहे हैं और ऐसे में राशियों का किस तरह का प्रभाव होगा हमारी जिंदगी में, हमारे इस नए साल में, ये जानने के लिए सबसे पहले पंडित जी मैं आपसे जानना चाहूंगी कि खास तौर पर मेष राशि के बारे में आप बताइए कि धन से जुड़े, व्यवसाय से जुड़े लेन देन के वक्त आखिर इस साल मेष राशि वालों को किस तरह की सावधानी बरतनी चाहिए, कैसा इनका साल रहने वाला है?
वर्ष के जनवरी, फरवरी और 28 मार्च तक का जो समय रहेगा वह उत्तम ही नहीं सर्वोत्तम रहेगा। इस समय काल में आप जितना पूर्व दिशा में यात्रा करेंगे या पूर्व दिशा की ओर से जो भी जातक आपके संपर्क में आएंगे उससे सर्वाधिक लाभ प्राप्त होगा। किंतु ध्यान देने की आवश्यकता है कि यदि उत्तर दिशा से कोई कुंभ राशि यानी स नाम का जातक आवे तो सावधान रहे और उसके साथ एग्रीमेंट करना हो तो पहले कागजात को ठीक से पढ़ ले। 28 मार्च के बाद का जो समय रहेगा यह सामान्य हो जाएगा और यह सामान्य स्थिति अक्टूबर 28 तक रहेगी। इसमें कुछ मंत्र का यदि हम जप कर लें तो सर्वाधिक लाभ प्राप्त होगा। तो आइए जानते हैं कि कौन सा जप करें। ओ अंगारकाय नमः। इस मंत्र का प्रतिदिन 108 बार जप करें। जो लोग प्रतिदिन जप नहीं कर सकते हैं वे लोग केवल मंगलवार के दिन सूर्योदय से सूर्यास्त के बीच में कर लें और संभव हो तो आपका मुख जो है पूर्व दिशा की ओर या उत्तराभिमुख होकर कर लें। इससे सर्वाधिक लाभ प्राप्त होगा। 28 अक्टूबर सायकाल से जो समय रहेगा वह सर्वोत्तम होने लगेगा। तो 28 अक्टूबर से लेकर 31 दिसंबर 2022 तक का जो समय रहेगा वह गोल्डन रहेगा। धन, पद, प्रतिष्ठा, वाहन, भूमि, भवन, रुके हुए सारे कार्य आपके बन जाएंगे।
इस समय काल में सिंह राशि, कन्या राशि का कोई व्यक्ति आपके संपर्क में यदि आता है तो जान लें कि सोने पे सुहागा होगा। इस काल में पश्चिमोत्तर दिशा में सर्वाधिक लाभ मिलेगा। आप वृश्चिक राशि के जातक यानी जो न नाम का व्यक्ति है उससे सावधान रहें। और इस काल में आप सूर्य के निमित्त एक लोटा जल ले लें, थोड़ा रोली डाल दें, लाल पुष्प डाल दें, अक्षर डाल दें और पूर्व दिशा की ओर मुंह कर लें और एक मंत्र बता रहा हूं, उस मंत्र के साथ सूर्य को अर्घ दें। यह मंत्र इस प्रकार है। ओम घृणि सूर्याय नमः।